तो थोर दो गॉड ओफ ठंडर के साथ सूपर हेरो जिसे लगबख सारे सूपर फैंस पसंग करते हैं बेसिकली थोर वन अफ दा मोस्ट पॉर्फूल सूपर हेरो में से एक है थोर नाइट रेलंग्स का प्रोटेक्टर है लेकिन सबसे बड़ी बात थोर एक गॉड है कि थोर एक गॉड कैसे बना तो स्वागते दोस्तों आपको और इंग डीटेल वीडियो में और आज हम बात करने वाले है कि थोर एक गॉड ओफ ठंडर कैसे बना तो बेसिकली थोर नॉर्स माइथूलोजी का एक गॉड है और आज से कई साल पहले स्टैंडले को एक ऐसा सूपर हिरो बनाना था जो किसी भी मॉडल सूपर हिरो से ज़ादा पॉडफुल हो और मॉडल के लिए गॉड से ज़ादा पॉडफुल कोई नहीं होता है इसलिए राइटर्स ने नॉर्स माइथूलोजी से थोर को चूज किया थोर सबसे पहली बार अपियर हुआ जर्णी इंटो मिस्ट्री कॉमिक्स में बेसिकली इस स्टोरी लाइन में एक डॉनल ब्लेक नाम का आदमी था और तब डॉनल ब्लेक थोर में ट्रांस्फरम हो जाता है लेकिन ये स्टोरी थोर के फर्स्ट अपियरेंस की थी लेकिन अब बात करते हैं कि थोर एक गॉड ओफ ठंडर कैसे बना तो एमस्यू में हमें दिखाया गया कि थोर की मा काना फ्रीगा है लेकिन कॉम्स में थोर ओडिन और एल्टर गॉड इस गाया का वेटा है थोर का जनम नॉर्वेग के केव में हुवा था लेकिन ओडिन थोर को बच्पन में ही एसगाड ले आता है जहाँ पर थोर को एक वार्यर बनने के ट्रेनिंग मिली और टाइम के साथ थोर ने खुद को वर्दी प्रूफ करके म्यूनर को भी लिफ्ट कर लिया लेकिन कई सारों तक थोर को लगता था कि वो गॉड ओफ हैमर है लेकिन टाइम के साथ थोर को पता चला कि वो गॉड ओफ हैमर नहीं बलकि गॉड ओफ धंडर है और अपने हैमर के बिना भी थोर लाइटनिंग को चैनलाइस कर सकता है लेकिन अपकोश्चन ये निकल कर आता है कि थोर गॉड ओफ ठंडर कैसे बना तो जिसे मैंने बताया थोर ओडिन और गाया का बेटा है बेसिकली ओडिन को हम सब जानते है लेकिन जिने नहीं पता गाया कौन है तो उन्हें बता दू कि बेसिकली गाया एंडर गॉड़ेस या मदर अर्थ है और गाया अर्थ के किसी भी नैचरल फोर्स को कमांड देकर अपना काम पूरा कर सकती है जिसे लाइटनिंग स्ट्राइक करना, स्ट्रोम स्क्रेट करना, अर्थ क्विक्स लाना और भी बहुत कुछ और क्योंकि थोर ओडिन और गाया का बेटा है इसलिए थोर के बोड़ी में ओडिन और गाया के जीन्स है इसलिए थौर बागी एस गाडियन से ज़्यादा पाउरफुल है और Mother Earth के जीन्स के वज़े से थौर के पास गाय की कुछ पावर्स का एक्सिस भी है जैसे हुराकेंस बनाना, वैलकोन अक्टिविटी करना, लाइटनिंग स्ट्राइक करना और वैदर को मैनिपलेट करना और यही रिजन है जिसके वज़े से थौर गौर्ड ओफ लाइटनिंग नहीं, बलकि गौर्ड ओफ थंडर है तो अब जब थौर की बात हो गई है, तो साथ में लोकी और हेला गौर्ड केसे बने वो भी जान लेते है सबसे पहले बात करते हैं लोकी की, तो लोकी फ्रोस्जान किंग का बेटा है, लेकिन लोकी बचपन से ही काफी कमजोर था इसलिए फ्रोस्जान किंग लोकी को मरने के लिए छोड़ देता है, लेकिन ओडिन लोकी को अडॉप्ट कर लेता है लेकिन लोकी फिजिकली थोर और ओडिन से काफी कमजोर था और लोकी को बचपन सही मैजिक में ज़ादा इंटरस्ट था इसलिए लोकी ने अपने माँ फ्रीगा से मैजिक सीथ लिया लेकिन टाइम के साथ लोकी थोर से जलने लगा और लोकी हमेशा से एसगार्ड पर राज करना चाहता था लेकिन लोकी का एक नेगेटिव पॉइंट था और वो ये कि लोकी को अपनी गल्चया छोड़ कर बाकि सबकी गल्चया दिखाई देती थी बेसिकली लोकी हमेशा खुद को बेस्ट दिखाने की कोशिश करना चाहता था लेकिन टाइम के साथ लोकी ने अपने मैजिक को यूज़ किया बूरे कामों के लिए और एक दिन ओडिन ने तंग आकर लोकी को मिस्चिफ का टाइटल दे दिया बेसिकली मिस्चिफ मतलब एक ऐसा आदमी जो कभी सीरियस नहीं रहता है और जो लोगों को बार-बार धोका देता है लेकिन मार्वल कॉमिक्स में कभी रिविल नहीं हुआ है कि लोकी को गॉड ओफ मिस्चिफ क्यो बोला जाता है लेकिन नॉर्स माइथोलोजी में फ्रोस जायंट के गॉड हुआ करते थे लेकिन काफी थेरिस के हिसाब से नॉर्स माइथोलोजी में फ्रोस जायंट गॉड थे इसलिए लोकी को दे गॉड ओफ मिस्चिफ का टाइटल मिला हेला के Goddess of Death बनने की स्टोरी ज़्यादा complicated नहीं है basically comics में हेला लोकी और एंगर बोड़ा की बेटी है और जब हेला बड़ी हो जाती है तब ओडिन हेला को Goddess of Death का title दे देते है और अब ये हेला का काम था क्योंकि सेस गार्डियन के soul को हेल और निफलहाइम में trap करती है तो आज हमने डिसकस कर लिया कि लोकी, थौर और हेला गौड कैसे बने comics की basis पर लेकिन अगर आपको अपना opinion देना हो तो comment ज़रूर करें और इस वीडियो को like और share करना ना भूले और चैनल को subscribe करें इसी detail वीडियो देखने के लिए तो फिलाल के लिए इतना ही मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक good bye